अगर आप एक researcher है ना, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आपने कभी न कभी जिन्दगी के अंदर Google Scholar को तो search किया होगा, Google Scholar क्या है, मैं भी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आपके सामने screen share हो रही है, आप Google पे जाते हैं, Google पे जाके Google Scholar लिखते हैं, और यहाँ पे इस तरीके से आपके पास कोई Google Scholar की चीज आजाती है, for example, अब यहाँ पे मैं search करता हूँ अपनी profile, मोहमद अमार तुफैल, मैं यह लिखता हूँ, तो यह मेरे पास मेरी profile आ जाती है, मैं इस पर click करता हूँ, click करने के बाद यह मेरे पास मेरे सारे जितने भी papers पब्लि अब गद हमें यह पता नहीं चलता कौन सा paper कितनी quality में यहाँ पे पब्लिश हुआ है, या कौन से journal की quality कितनी है, उसके लिए आज मैं आपको एक extension बताने वाला हूँ, आप Google पे जाके आप लिखें, rapid journal quality check, chrome extension साथ में लिखतें, chrome extension और लिखने के बाद enter करें, enter करने के बाद आपके पास पहला link आएगा, उस पे गरनाया है, आपने click, click करने के बाद आपके पास ये इस तरीके से एक extension आजागी, इसके बारे में सारी information यहाँ पे लिखी हुई है, आपने add to chrome पे click करने के बाद ये extension आपके chrome के अंदर add हो जाएगी, जैसे ये extension आपके chrome के अंदर add यह सारी options यहां पे भी आ रहे हैं ठीक है and then you will see any other profile go and refresh that page and आपके पास हर एक paper की quality plus पे click करेंगे and there are other parameters वो आपके पास आ जाएंगे यानि के paper की quality के है paper के उपर different किसम के जो matrix हैं जो इस extension के थ्रू दिये हुएं you can check जैसे कि यहां पे आप देख सकते हैं कि यह मेरा Q1 के अंदर है यह भी Q1 के अंदर है जो Q1 वाले है वो green color में आ रहे है Q2 वाले paper मेरे पास जो है वो orange color के अंदर आ रहे है इस तरीके से अगर मैं किसी और की profile देखूं फॉर एक्जैमपल यह मेरे एक दोस्त है इसकी मैं profile open करता हूँ डार्साब के paper माशालला काफी publish हुएं तो अगर आप गौर करें तो उनके ज्यादातर paper जो है वो Q1 के अंदर publish है यह Q2 के अंदर है which we have common authorship तो यहां पे आप चेक कर सकते हैं सारे के सारे papers की quality कैसी है और हो सकता है आपकी life के अंदर कोई ऐसा एक professor है जिसके पास आपने काम करना है future के अंदर so you can search that professor for example मैं Google पे जाता हूँ यहां पे हमारे field के अंदर एक बहुत बड़ा नाम है Bernard A. Click का तो यहां पे मैं click करता हूँ Bernard B.R. Click इनकी profile आ जाती है यह professor है Canada के अंदर तो आप देखें इनके जितने भी paper publish हुआ है highly cited paper भी और दूसरे papers भी उनकी सारी की सारी information यहां पे आपक back to hand आप देख सकते हैं कि इनका कौन सा paper कहां पे गया है किसका quality score है और क्या चीज़न चल रही है यह जो एक extension है it's going to help you a lot अगर आप दुबारा से देखें तो Rapid Journal Quality Check is extension का नाम है इस वीडियो को देखें शेयर करें दूसरों के साथ ताके बाकी लोग भी इस extension से फाइदा आप इस